Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB Tech Vlog. तो बोट ने अपना एक और नया गेमिंग एयरबड्स लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है Boat Airdopes 191G। तो आज इसकी unboxing एंड Review होने वाला है और क्या क्या फीचर्स इसमें मिलते हैं सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक देखें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सपोर्ट करें, सब्सक्राइब कर लें। बाकी वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप लोगों के मन में कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कुछ इस तरह के यहाँ पर आपको बॉक्स मिल जाता है, बोट का लोगो है और Airdopes 191G इसका मॉडल नेम है। बाकी इस तरह की आपको डिज़ाइन मिलने वाली है और इसमें जो खास फीचर्स हैं उसको मेंशन किया गया है, जैसे कि इसमें आपको डुअल ड्राइवर मिलने वाला है, उसके बाद क्वाड माइक का सपोर्ट मिलने वाला है और इसमें आपको बीस्ट मोड भी मिलने वाला है। बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फीचर्स मेंशन किए हुए मिल जाते हैं जिसको आप पढ़ सकते हैं। और फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको 30 घंटे का बैटरी बैकअप मिलने वाला है, उसके बाद I W P technology, Bluetooth 5.2 का सपोर्ट मिलने वाला है, आई पी एक्स फाइव का सर्टिफिकेशन, उसके बाद यहाँ पर आपको appealing case L E D lights मिलने वाली है, वन टच वॉइस असिस्टेंट और स्मूथ टच कंट्रोल यहाँ पर मिलने वाला है। तो ये सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में क्या-क्या मिलता है। तो इस बार पैकेजिंग काफ़ी यूनिक आपको मिल जाती है और इस तरह से स्लाइड करना है तो आपको बॉक्स मिल जाएगा। बॉक्स को ओपन करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बोट का स्टिकर मिल जाता है, उसके बाद काफ़ी सारे कार्ड्स मिल जाते हैं जिसमें आपको बोट का कैटलॉग और यूज़र मैनुअल भी मिल जाती है और लास्ट में यहाँ पर आपको वारंटी कार्ड मिल जाता है। उसके बाद कुछ इस तरह से केस रखा हुआ मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और इसको रखते हैं फिलहाल साइड में। और यहाँ पर आपको एक और बॉक्स मिलता है तो इसमें देख लेते हैं क्या मिलता है। तो इसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा एयर टिप्स मिल जाती है जो कि आप अपने कानों के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको टाइप सी केबल मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। तो यही कुल कंटेंट मिलते हैं बॉक्स में। अब आते हैं बड्स की तरफ। तो कुछ इस तरह के यहाँ पर आपको डायमंड शेप में केस मिल जाता है जो कि लुक वाइज काफ़ी अमेजिंग लग रहा है। और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक यूज़ की गई है और यहाँ पर आपको मैट फिनिश मिल जाती है तो यहाँ पर स्क्रैचेस जल्दी नहीं आएंगे। तो बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन काफ़ी सही लगी मुझे इसकी। बाकी इसको ओपन करते हैं और पेयर करते हैं फ़ोन से और फिर देखते हैं कि इसकी कनेक्टिविटी कैसी है। तो यहाँ पर आप जैसे ही लीड को ओपन करते हैं ये पेयरिंग मोड पर आ जाता है और आपको जाना है ब्लूटूथ में और देख सकते हैं यहाँ पर Airdopes लिखा हुआ आ गया, इस पर टैप कर देना है और आसानी से ये पेयर हो जाएगा। बाकी अगर आप इसको एक बार पेयर कर देंगे, दोबारा पेयर करने के लिए बस लीड को ओपन करना है और ये फटाफट से पेयर हो जाता है क्योंकि इसमें आपको ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिल जाता है। तो कनेक्टिविटी इसकी सुपर फास्ट है। और केस में आपको इस तरह से एलईडी स्ट्रिप भी मिल जाती है जो कि इसको प्रॉपर गेमिंग लुक देने वाली है। और बैक साइड में यहाँ पर आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। इसको ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह से आपको बड्स रखा हुआ मिल जाता है और बड्स की क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और हिंजेस की क्वालिटी भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है जैसा कि आप देख सकते हैं।
बाकी यहाँ पर आपको काफ़ी तगड़ा मैग्नेट भी देखने को मिल जाता है, तो अगर आप इसको उल्टा करते हैं तो ये गिरता नहीं है। बाकी एक बार बड्स को निकालते हैं और देखते हैं कि बड्स की क्वालिटी कैसी है। तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है और लुक वाइज काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। और देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्रांसपेरेंट बॉडी मिल जाती है, तो अंदर के कंपोनेंट्स आपको दिखाई देंगे, जो कि काफ़ी अमेजिंग लगता है। जो कि इसके पहले नथिंग के एयरबड्स आए थे वहाँ पर आपको इस तरह की बॉडी मिलती थी, बट वो काफ़ी महंगा था और यहाँ पर बोट वालों ने आप लोगों को कम प्राइस में ये चीज़ प्रोवाइड कर दी, ये मुझे काफ़ी सही लगा। बाकी इसके बड्स में भी आपको लाइट्स मिल जाती है, तो हर जगह पर आपको गेमिंग वाइब्स मिलने वाली है इसमें। और यहाँ पर आपको आई पी एक्स फाइव का सर्टिफिकेशन भी मिल जाता है, तो हल्की फुल्की बारिश में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी जिम में जाते हैं, पसीना होता है तो ये ख़राब होने वाला नहीं है। तो अब इसको एक बार पहनते हैं और देखते हैं कितने ज़्यादा कंफर्टेबल है। तो फिटिंग काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और जितना भी वेट को हिलाएंगे ये गिरने वाला नहीं है, तो फिटिंग आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। बाकी कंफर्ट की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, क्योंकि काफ़ी लाइट वेट है ये। तो अब इसमें सॉन्ग को सुनते हैं और देखते हैं कि साउंड क्वालिटी इसमें कैसी मिलती है। तो इसमें जो बेस मिलती है वो काफ़ी ज़्यादा पंची मिलती है, और जिन लोगों को बेस पसंद है ये बड्स उन लोगों के लिए होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी पावरफुल बेस मिल जाती है। बाकी ट्रेबल्स की बात करें या फिर वोकल्स की बात करें तो वो भी आपको काफ़ी क्लियर सुनाई देते हैं। बाकी बेस ज़्यादा मिलती है इसमें। बाकी इसकी जो लाउडनेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो मैक्स वॉल्यूम पर आप इसको सुन नहीं पाएंगे, इतना ज़्यादा लाउड है। और जो बेस्ट आउटपुट है वो है सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट पे, तो वहाँ पर आपको जो साउंड क्वालिटी मिलती है बिल्कुल अमेजिंग मिलती है। और इस बड्स में आपको टच सेंसर भी मिल जाता है, जिससे आप म्यूज़िक को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप सिंगल टैप करेंगे तो सॉन्ग को प्ले पॉज कर सकते हैं, डबल टैप करेंगे तो ट्रैक को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद राइट वाले बटन पर टैप करके होल्ड करेंगे तो बीस्ट मोड एक्टिवेट हो जाएगा, और लेफ्ट वाले बटन पर टैप करके होल्ड करेंगे तो गूगल असिस्टेंट एक्टिवेट हो जाएगा। और इसका टच सेंसर काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। बाकी गेमिंग की बात करें तो इसमें आपको सिक्सटी फाइव एम एस की लो लेटेंसी देखने को मिल जाती है। तो अगर आप गेमिंग के शौकीन हैं, सी ओ डी खेलते हैं, पबजी खेलते हैं, तो ये बड्स आप लोगों के लिए होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। इसमें आपको कॉल क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपको क्वाड माइक का सपोर्ट मिलने वाला है और ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाती है, जो कि बाहर के नॉइज़ को रिड्यूस कर देती है। तो कॉल क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। तो अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं वो मेरे माइक से रिकॉर्ड हो रही है,
और अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं वो इस बर्ड से रिकॉर्ड हो रही है। तो अगर आप कॉल पर बात करेंगे तो सामने वाले को कुछ इस तरह की आवाज़ सुनाई देगी। बाकी देख सकते हैं hello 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 hello.
Last में आते हैं इसकी बैटरी पे, तो यहाँ पर आपको 30 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है और आप मल्टीपल बार बड्स को चार्ज कर सकते हैं केस में रखकर। तो मानकर चलिए आपको 26 से 27 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। बाकी ये डिपेंड करता है कि आप लोग कितने वॉल्यूम पर इसको सुनते हैं। तो बैटरी बैकअप यहाँ पर आपको काफ़ी तगड़ा मिल जाता है। तो अब आते हैं कंक्लूजन पे कि क्या इसको लेना चाहिए या नहीं। तो इसका जो इंट्रोडक्टरी प्राइस है वो है 1499, लगभग 1500 रुपये, और 1500 में बिल्कुल तबाही डील है। रीज़न है कि यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाती है, यूनिक डिज़ाइन मिलती है, आपको एलईडी लाइट्स भी मिल जाती है। उसके बाद साउंड क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग है, गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा होने वाला है तो ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अच्छा एयरबड्स है, आप लोग बिल्कुल इसको कंसिडर कर सकते हैं। बाकी अगर आप लोगों को लेना है तो फटाफट से ले लीजिए क्योंकि इसका प्राइस बढ़ने वाला है। तो अगर आप लोगों को लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं क्योंकि Amazon पर इसका प्राइस बढ़ चुका है और बोट की वेबसाइट से आप ले सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जाएँ। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बाय।